हाय फ्रेंड्स, ये चार बीस तीस से बना हुआ एक टावर है जो कि आप देख रहे हैं। ये इसका सब वूफर है। आगे का फ्रंट का एरिया मैं बाद में दिखाऊंगा। इसकी मेन प्रॉब्लम जिसके बारे में अभी तक वीडियो ना आई है, शायद आएगी कि नहीं पता नहीं, और ये प्रॉब्लम मुझे काफ़ी फेस करनी पड़ी। आप ध्यान से सुनना प्रॉब्लम क्या है।
Bluetooth mode.
स्पीकर में जो वूफर है उसमें सरसराहट की आवाज़ आती है। इसमें आपने हुआ क्या था, जो मैकेनिक के पास गया था, ये जो बीस तीस है सब वूफर की, इनको बदल दिया था और बदलने के बाद इसमें ये प्रॉब्लम आई। जब भी आप ऑन करोगे तो ये सरसराहट की आवाज़ हमेशा आपको सुनने को मिलेगी। ऐसा नहीं है कि ये कम हो जाती है, स्पीकर ऑन है, बाकी सर्किट ऑन है, सब कुछ ऑन है, मगर ये सरसराहट बार बार सुनाई देती है।
On. Bluetooth mode.
मैं बोर्ड को करीब से दिखा दूं ताकि आपके पास हो तो आप पहचान सके कि शायद यही बोर्ड हो, और इसके रेक्टिफिकेशन कैसे होती है मैं आपको बताता हूँ। हाँ फ्रेंड, इसमें जो प्रॉब्लम मिली मुझे वो आपको दिखाता हूँ। ये सर्किट काफ़ी अच्छी डिजाइनिंग की है। इसमें अगर आप ये जो दो आईसी देख रहे हैं, इसमें एक आईसी जो है कि ऑडियो को एम्पलीफाई करने के लिए है, जो कि अच्छा होता है, इससे आपकी ऑडियो आउटपुट में कमी नहीं आती। दूसरा सब वूफर के लिए होता है। इसको पहचानने का क्या है, सब वूफर का कौन सा है, सब वूफर वाले में आप देखो कि ये टेन के टेन के का जो रेजिस्टेंस है, टेन के टेन के का रेजिस्टेंस है। एक रेजिस्टेंस आपको मैं दिखा रहा हूँ छिपा हुआ इधर की तरफ, जो टेन के और टेन के का रेजिस्टेंस यूज किया जाता है यहाँ पे, ये रेजिस्टेंस कॉम्बिनेशन के साथ एक पीएफ लगती है। यहाँ पे 224 ज़्यादातर इस बोर्ड में लोग 224 ही यूज करते हैं। अगर 223 यूज किया जाए तो बेस की फ्रीक्वेंसी थोड़ी बदल जाती है, बेस में बम्पिंग फैक्टर आता है। इसके लिए ज़रूरी है कि आपका जो ट्रांसफार्मर है वो कम से कम 3 से 5 एम्पेयर के बीच में हो। ये 2 एम्पेयर का बड़ा साधारण सा ही ट्रांसफार्मर है। इस कॉस्ट में जो आती है उन्होंने जो भी लगाया कम से कम बोर्ड सही लगाया। खराब होने पर इन्होंने आईसी चेंज की थी। जो सरसराहट की आवाज़ मैंने आपको बताई, जो आपको देखने को मिली, वो सरसराहट की आवाज़ अगर आप कभी परेशान हो या आपको मिलेगी तो क्या दिक्कत आएगी कि आप ये चेंज करोगे, वो चेक करोगे, ये चेक करोगे, बहुत चीज़ें चेक करके परेशान हो जाओगे। आपके कई लोग कहेंगे कि कैपेसिटर वीक है, कैपेसिटर वीक रहेगी तो चारों चैनल में आएगी, इसमें नहीं, केवल नहीं आएगी। इसका प्रॉब्लम और सॉल्यूशन क्या है, मैं फिर से आपको इसको ऑन करके दिखाता हूँ। ये ऑन हो चुकी है,
Power on. Bluetooth mode.
ये आप किसी तरह की कोई सरसराहट फील नहीं होती। इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बस यही है कि ये जो ट्रांजिस्टर हमारे हाथ में आप देख रहे हैं, जो बीस तीस की है, आईसी बोलिए, ट्रांजिस्टर बोलिए, जिनके जो समझ आता है उसमें वो इस तरह का डिस्क्राइब करते हैं। ये जो है लोकल मार्केट से पंद्रह पंद्रह रुपये पीस की ली हुई है। ऐसा इसके कारण क्या होता है दोस्तों कि ये आईसी आजकल आती ज़रूर है लेकिन डी ज़्यादा आती है, उसी का एक नमूना है ये। ये देख लीजिए आप, इसमें एक पीस, ये दोनों पीस जो आपको फोकस हो जाए तो आपको मैं कोशिश करूंगा कि फोकस करके दिखाऊं पूरी तरह से। देखिए ये दोनों पीस जो है, जो बीस तीस है, ये एक्चुअल में पूरा थी, मतलब डी कह लीजिए, ये आप सही से काम नहीं करना। अगर आप इसको सिंगल सिंगल चैनल पे यूज करोगे तो काम करेगा। मेरी ये प्रॉब्लम मैं आपसे इसलिए डिस्कस कर रहा हूँ कि मैंने कई देखे हैं जिसमें बीस तीस ब्रिजिंग में जहाँ पे बास पे लगे होते हैं बीस पचास या बीस तीस ब्रिज होता है, जहाँ पे ऑडियो आईसी ब्रिज होती है, वहाँ पे नॉर्मल इस तरह की ट्रांजिस्टर या इस तरह की आईसी बीस तीस की नहीं काम करती, ये आवाज़ आती है। और कई बार होता है कि अभी नहीं आएगी, दो दिन बाद आएगी, तीन दिन बाद आएगी, लेकिन आ जाती है और मैकेनिक भी परेशान होता है कि करे क्या। तो इसका सॉल्यूशन क्या है, सॉल्यूशन मैं आपको बताता हूँ। अगर आप रिपेयर करते हो तो इस बोर्ड को भी भली भांति से पहचानते होंगे। इस बोर्ड में आपको ये होगा कि ये पुरानी हो गई है, ओल्ड मॉडल ठीक ठाक बोर्ड थी, तो इसके ट्रांजिस्टर जो हुआ करते थे जो दोस्तों, ये जो ये बीस तीस हुआ करती थी, इसकी क्वालिटी काफ़ी बेहतरीन होती थी। ये इसको मैं फोकस करके कोशिश करूंगा आपको दिखा दूं। इसकी क्वालिटी काफ़ी बेहतरीन होती थी और आपको देखने से भी लगेगा कि आईसी है, मतलब आईसी की क्वालिटी दिखने से ही लगती है कि आईसी की क्वालिटी इसकी अच्छी है। ये प्रॉब्लम अक्सर इसमें आता है। दूसरा एक प्रॉब्लम, यही इसी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग मैं बताऊंगा कि इसकी जो बास की वॉल्यूम होती है, जो ये थ्री वायर से आती है, ठीक है, तो अगर आप इसकी बास की वॉल्यूम चेंज करना तो हमेशा ध्यान रखना हंड्रेड के का लगाएं, टेन के का ना लगाएं, हंड्रेड के का लगाएं, टेन के का ना लगाएं। टेन के अच्छी तरह से काम नहीं करता, बेस की क्वालिटी कम जाएगी, बेस की आवाज़ भी कम जाएगी, इसलिए हंड्रेड के लगाना। आज के लिए इतना ही दोस्तों, और नेक्स्ट video में मैं आपके लिए एक मिक्सर जो होता है डीजे का साउंड मिक्सर, वो आपके लिए लेके आऊँगा। उसमें भी एक प्रॉब्लम आई थी जो कि अनोखी थी, और इसी के लिए आज के लिए नमस्कार, बाय बाय दोस्तों।